नमस्कार दोस्तों, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का इस प्लेटफॉर्म पे, जहां पे आपको हर तरह के TEACHER recruitment की खबर से रूबरू कराया जाता है। अगर आप नए हो तो please do subscribe this channel and press the Chhotu bell icon for the latest update. थोड़ी सी तबीयत खराब होने के कारण आवाज़ मेरी ठीक से नहीं पहुंच पा रही होगी, सॉरी फॉर that, उसके लिए पहले से ही माफ़ी चाहता हूं। देखो, सबसे पहले मैं दो तीन चीज़ें क्लियर कर दूं। ये पंद्रह नए KASTURBA गांधी स्कूलों से recruitment आई हुई है। पहली बात जो आपको नोट करने की बात है, एप्लीकेशन फॉर्म यानी कि ऑनलाइन नहीं होगा ये एप्लीकेशन फॉर्म मैं आपको Telegram channel पे अपलोड करा दूंगा, वहाँ से आप उस एप्लीकेशन को फिल कर लेना और उसे आपको बाय पोस्ट भेज देना है। उसके बाद देखो, अगर आप खुद से इस वेबसाइट पे आना चाहते हो तो उसकी लिंक भी मैं दे दूंगा हमारे Telegram channel पे। तो Telegram channel का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट सेक्शन दोनों जगह पे मिल जाएगा। तो टेलीग्राम से जुड़ जाएं ताकि आप सारे चीज़ों को आसानी से समझ पाओ। अब देखिए, इन पंद्रह स्कूलों में टीजीटी, पीजीटी की recruitment है या किस चीज़ की recruitment है, पूरी जान बात हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। और एज जो है मैं आपको बता दूं, बिल्कुल एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए। 45 साल तक के लोग इससे अप्लाई कर सकते हैं, तो एज वाली तो कोई दिक्कत नहीं होगी। 45 इयर्स तक अगर आप अभी भी भटक रहे हो, इससे अधिक एज हो गया है तो फिर ज़रूर कमियां कुछ ना कुछ आपके अंदर रही होगी। अगर आप 45 के हो तो फिर आप अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं। देखो, बिल्कुल आपको नीचे आना है एंड then देखो, मैं बिल्कुल आपको वेबसाइट जो है वो तो दिखा ही दूंगा। आप यहाँ से जब जैसे ही नीचे आओगे तो देखो बिल्कुल यहाँ से अब देखो व्हाट्स न्यू में आना है और व्हाट्स न्यू पे यहाँ से मैं आपको एक दिखा देता हूँ रेक्टेंगल शेप में, ये रहा। यहाँ से आप देख सकते हो staff selection application form for Kasturba Gandhi residential school. देखो यहाँ पे एक और चीज़ जो है मैं आपको बता दूं, रहना खाना फ्री है, पैसे देने की ज़रूरत नहीं होगी आपको, फ्री रेसिडेंस तो होगा ही, वहाँ पे रह सकते हो और वहाँ पे जो खाना वगैरह मिलेगा वो तो फ्री है ही। तो एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी है, यहाँ से देख सकते हो। ये वैकेंसी आई हुई है कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी प्रतापगढ़ से। तो ये recruitment गवर्नमेंट की तरफ से आई हुई है, बिल्कुल आप यहाँ से देख सकते हो। मैं इसे अच्छे से दिखा देता हूँ, इसे मैं एडोबी रीडर में खोल के आप लोगों को और अच्छे से दिखा देता हूँ ताकि ये डिस्टर्बेंस ना हो। बिल्कुल एडोबी रीडर अब खुल चुका है, थोड़ी सी वेट कर लेते हैं हम लोग जी। अब यहाँ से आप देख सकते हो आसानी से चीज़ों को। ये देख लो, सबसे पहले अंग्रेजी देखो, अब यहाँ पे पूर्णकालिक शिक्षिका है, यहाँ पे ध्यान देना आप, पूर्ण यानी कि बिल्कुल ये रेगुलर मोड की recruitment है, यहाँ से आप देख सकते हो। यहाँ से देख लो, इंग्लिश के लिए टू सीट्स हैं और दोनों अनरिजर्व्ड हैं, यानी कि S C, S T, O B C, general, E W S सारे लोग अप्लाई कर सकते हैं इसे। अब आगे जब आप बढ़ोगे यहाँ से देख सकते हो हिंदी और संस्कृत, यहाँ पे पांच टोटल सीट्स हैं जिनमें से कि एक ही अनरिजर्व्ड है, तीन जो है वो है ओबीसी के लिए और एक है एससी एसटी के लिए रिजर्व्ड। आगे जब आप बढ़ोगे तो यहाँ से देख सकते हो जो सामान्य विषय है उसके लिए छः टीचर की वैकेंसी है, जिसमें कि तीन अनरिजर्व्ड है और तीन अनुसूचित जनजाति के लिए ये जो क्या है रिजर्व्ड है। गणित टीचर की भी यहाँ पे recruitment यानी कि मैथमेटिक्स टीचर की recruitment आप देख सकते हो और विज्ञान टीचर की भी recruitment यहाँ से देख सकते हो। अब देखो इसके लिए आपको पैसे मिलेंगे बाईस हज़ार रुपये। सॉरी मैं इसे कट नहीं करना चाहता था। यहाँ से देख सकते हो बाईस हज़ार रुपये। तो आप चाहो तो इस सैलरी में अगर काम करना चाहते हो तो देख लो आप, अभी तो recruitment आ नहीं रही है कहीं से। This is great opportunity कि आप अगर यहाँ पे काम करना चाहो तो। और यहाँ से देख सकते हो ले, लेखाकार, रसोईया, चौकीदार, चपरासी की भी recruitment खाली है और art and craft music teacher की भी recruitment आप यहाँ से देख सकते हो और सैलरी भी। अब देखो जो लोग पूछते हैं कि सर ऑफिशियल लिंक क्या है, लिंक दे दो, लिंक दे दो, तो ये रहा आपके लिए लिंक। यहाँ से देख लो एच टी टी पी, उसके बाद Pratapgarh dot N I C dot in आपको खोल लेना है। देखो जो भी पूछते हैं कि लिंक कहाँ है, गूगल में टाइप करो और खुद से वेरीफाई करो। देखो वेरीफाई खुद से नहीं करोगे तो कैसे जान पाओगे कि चीज़ें क्या है। खैर मैं आपको ये बता दूं, यहाँ से आप देख सकते हो इसके बारे में जो भी बातें लिखी गई है वो देख लो आप कि क्या-क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए। देख लो यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे रेक्टेंगल शेप में दिखा सकता हूँ। जी हाँ, यहाँ से देख सकते हो बीएड होना जरूरी है, पहली बात। टेट का होना जरूरी है। यहाँ से देख लो ऊपर में अगर मैं थोड़ा सा और दिखा दूँ तो एक ही एक ही फ्रेम में आप दोनों चीज़ों को देख पाओगे। टेट होना जरूरी है, कोई भी स्टेट टेट आपने पास किया हो या CTET पास किया हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। अब देख लो यहाँ पे कंप्यूटर टीचर, बीएड जो भी है पूरी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से ले सकते हो। और 25 इयर्स एटलीस्ट होना चाहिए कम से कम, और अधिक से अधिक 45 इयर्स ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये चीज़ें हैं। अब यहाँ से देख लो ये एप्लीकेशन फॉर्म, इस एप्लीकेशन फॉर्म को भरकर आपको भेजना है। तो ये देख सकते हो आप। और कोई भी दिक्कत हो तो आप मेरी यहाँ से ईमेल आईडी देख लो, मैं आपको लिख के दे देता हूँ, Mithun Singh. आप जो है अगर Instagram पे हो तो मुझे यहाँ पे फॉलो करके क्वेश्चन पूछ सकते हो, या फिर योर Mithun Singh पे आप जो है मुझे ईमेल कर सकते हो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पे। तो वहाँ से भी आप मुझसे जुड़ सकते हो। कोई भी डाउट हो इस मामले के रिगार्डिंग में तो मुझसे पूछ सकते हो। अगर आप नए हो।